उत्तराखंड में भ्रष्टाचार के खिलाफ DHAMI SARKAR लगातार कार्रवाई कर रही है। अब तक भ्रष्टाचार के आरोप में पचपन से ज़्यादा बड़े अधिकारी जेल जा चुके हैं। भ्रष्टाचार को लेकर के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी लगातार प्रयास कर रहे हैं कि भ्रष्टाचार उत्तराखंड से मिटा दिया जाए और ऐसे लोग जो भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं वो जेल की सलाखों के पीछे हों। इसको लेकर के अब राजनीति भी शुरू हो चुकी है। कांग्रेस लगातार इस बात को उठा रही है कि उत्तराखंड में भ्रष्टाचार चरम पर है और इसको लेकर के ही कई अधिकारी जेल जा चुके हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का साफ तौर पे कहना है कि किसी भी भ्रष्टाचारी के खिलाफ अगर कोई कार्रवाई होती है तो वो सरकार ही करती है और सरकार ही ऐसे लोगों को जेल भेज रही है जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। पिछले दिनों हमने देखा था कि एक जीएसटी के असिस्टेंट कमिश्नर को विजिलेंस ने पिछहत्तर हज़ार की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया था, जिसके बाद कांग्रेस ने राज्य सरकार पर आरोप लगाया था कि वो राज्य सरकार के कई ऐसे अधिकारी हैं जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रहे हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी का इसको लेकर के साफ तौर पर कहना है कि किसी भी भ्रष्टाचारी की कोई भी अगर हरकत होती है तो उसको जेल भेजने की जिम्मेदारी सरकार की, और हमने अब तक पचास से ज़्यादा लोगों को जेल भेजा है और ऐसे लोगों को जेल भेजने में सरकार कोई भी गुरेज नहीं करती है। वहीं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने तमाम अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि किसी भी हाल में भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसी क्रम में पचास से ज़्यादा लोगों को अभी तक जेल भेजा जा चुका है और लगातार इस प्रकार की कार्रवाई जारी है। लेकिन राजनीति इस मुद्दे पर जो हो रही है, फिलहाल कांग्रेस का कहना है कि राज्य सरकार में भ्रष्टाचार लगातार बढ़ता जा रहा है और भ्रष्टाचार को रोकने में राज्य सरकार नाकाम साबित हुई है।
देखिए, ये कहने की बातें आंखों में धूल झोंकने का, कांग्रेस के समय में इस तरह के अपराध थे ही नहीं। आप, हमने तो कांग्रेस के समय की अगर बात करें, हमने तो अपने केंद्र के मंत्रिमंडल के साथियों को जब हमने सूचना का अधिकार दिया, उसमें जिन लोगों के नाम आए हमने उनको जेल में डाला। हमारी अपनी पार्टी के बड़े नेताओं को जेल में डाला, हमारे जो सहयोगी दल थे उनके मंत्रियों को हमने जेल में डाला। तो बीजेपी का ये कहना गलत है। इनके तो बंगारू लक्ष्मण से लेके जो शुरुआत हुई थी उसमें अभी तक कहीं कोई कार्रवाई नहीं हुई। और बीजेपी को बेशर्मी की हद हो गई। किसान आंदोलन में जिस तरीके की घटना घटी और वो गाड़ी से कुचला गया, उसमें कोई कार्रवाई नहीं, सांसद के खिलाफ कार्रवाई नहीं। जिस बेटी ने अपनी कुश्ती छोड़ दी, जिस सांसद का नाम उसने लिया खुलकर, उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं। यहाँ अंकिता भंडारी मर्डर केस की मिसहैंडलिंग क्या है सबको पता नहीं है। और ट्रिपल एस सी भर्ती घोटाले में हाकम सिंह जी का नाम आया, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है किसी की जानकारी में नहीं है। तो बहुत सारी ऐसी घटनाएं बीजेपी अपने गिरेबान में झांके। अभी ये जो वनाग्नि वाला था उसमें इन्होंने डीएफओ के खिलाफ कार्रवाई की, क्या इन्होंने आपदा प्रबंधन के अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करी जिनकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी थी इसमें? तो ये सब कुछ गड़बड़ चल रहा है। और मैं कह रहा हूं दो तीन अधिकारी ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ ग्रुप बना रखा, जो लोकल के हमारे अधिकारी हैं, उत्तराखंड के रहने वाले कैडर के या हमारे Uttar Pradesh आसपास के रहने वाले जो अधिकारी हैं, उनको दरकिनार किया जा रहा है। प्रमोटी अफसरों को महत्वपूर्ण पद दिए जा रहे हैं, चाहे वो कप्तान के हों चाहे वो दूसरे किस्म के हों, उनको दिए जा रहे हैं। जो वाकई में काबिल लोग हैं उनको किनारे बैठाया गया है और दो ऐसे अधिकारी इस राज्य में काम कर रहे हैं जिनकी सह इन सभी अपराधियों को और उन्हीं के कहने पर सरकार के महत्वपूर्ण पदों में उनके चेले चपाटे जो अधिकारी है उनको बैठाया जा रहा है। और आने वाले समय में इन सब चीज का हिसाब किताब कांग्रेस करेगी। हम सबके, चाहे वो haridwar में किए गए कुकृत्य हैं, उनके कागजात हमारे पास आ रहे हैं, बाकी कागजात भी हैं, हम छोड़ने वाले किसी को नहीं है, भले ही हम विपक्ष में हैं, लेकिन सत्ताएं आती हैं और जाती हैं। अधिकारियों को, अधिकारियों को अपनी हद में रहना चाहिए, ये मैं चाहता हूं। और अगर इलाकाबाद या इस बात पर अगर कहीं पदा-, पदोन्नति या नियुक्तियां होंगी कि वो किस इलाके का या किस ग्रुप का है, किस समूह का है, तो निश्चित ही इस उत्तराखंड राज्य में हम ऐसा होने नहीं देंगे। हम एक्सपोज करेंगे और लोगों के बीच में जाके खुलकर इन बातों को रखने का काम।
देखिए, उस समय अधिकारी और नेता मिलकर भ्रष्टाचार कर रहे थे, इसलिए आइडेंटिफाई करना बड़ा मुश्किल था, क्योंकि वो नेताओं के इशारे पर भ्रष्टाचार कर रहे थे। आज अगर अधिकारी भ्रष्टाचार कर रहा है तो वो आइडेंटिफाई हो रहा है और जेल की शिक्षकों के पीछे जा रहा है। तो यही तो सरकार का काम है। तो आज हम अपना काम कर रहे हैं। उस समय कांग्रेस स्वयं भ्रष्टाचारी थी, कांग्रेस की पूरी सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त थी, इसलिए अधिकारी उनको दिखाई नहीं पड़ते थे, उनके टूल्स होते थे, उनके हैंड्स होते थे, इनके माध्यम से भ्रष्टाचार करते थे। तो आज ये अंतर है दोनों सरकारों का, ये अंतर पूरी जनता देख रही है।
उत्तराखंड में भ्रष्टाचारियों के खिलाफ राज्य सरकार लगातार कार्रवाई कर रही है। इसी को लेकर के राजनीति भी शुरू हो चुकी है, जहां कांग्रेस लगातार राज्य सरकार पर आरोप लगा रही है भ्रष्टाचार को बढ़ाने के, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी भी लगातार कांग्रेस को घेरने की कोशिश कर रही है। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ताओं का कहना है कि जिस तरह से कांग्रेस के राज्य में भ्रष्टाचार होता था और भ्रष्टाचारी ऐश की जिंदगी काटते थे, वैसा भारतीय जनता पार्टी के दौर में नहीं है। हम लगातार भ्रष्टाचारियों को जेल भेज रहे हैं। अभी 50 से ज़्यादा लोगों को जेल भेजा जा चुका है और कई लोग और ऐसे हैं जिन पर कार्रवाई होनी है। लेकिन कांग्रेस का साफ तौर पर कहना है कि उत्तराखंड में जिस तरह से DHAMI SARKAR में भ्रष्टाचार बढ़ा है वो अपने आप में देखने वाली बात है। कांग्रेस लगातार आरोप तो लगा रही है, लेकिन भ्रष्टाचार को लेकर के जिस तरह से उत्तराखंड में कार्रवाई हो रही है वो भी अपने आप में देखने वाली बात है। पिछले दिनों जीएसटी के इनकम टैक्स कमिश्नर को जिस तरह से जेल भेजा गया 75,000 की रिश्वत के रूप में, वहीं और कई ऐसे अधिकारी हैं, बड़े अधिकारी जिनको जेल भेजा गया है, उसमें आईएएस, आईपीएस कई ऐसे अधिकारी हैं जिनको जेल भेजा गया है। इसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस आमने सामने है, जहां कांग्रेस लगातार आरोप लगा रही है सरकार पे, तो वहीं भाजपा अपनी सरकार का बचाव करती हुई दिखाई दे रही है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।